नमस्कार, जय माता दी। मैं DR.Y Rakhi आप सभी का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? ज़िंदगी में आखिर चल क्या रहा है? ज़िंदगी में कुछ अच्छा चले इसके लिए कुछ चीज़ें हमें भी अच्छी करनी होंगी। दशहरा आप लोगों का अच्छा और बढ़िया बीता हो ऐसे मैं दिल से कामना करती हूँ। दशहरे के ठीक अगले दिन होती है एकादशी, तो आज की एकादशी की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। एकादशी के बारे में मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, भगवान विष्णु को प्रसन्न करने वाला ये खास व्रत होता है। हर पंद्रह दिन बाद आता है। शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष में एकादशी होती है। ये एकादशी बेहद लाभदायक होती है। इस एकादशी से हमें बेहद लाभ होते हैं। पूरे साल की चौबीस एकादशियाँ होती हैं। निर्जला एकादशी और देव उठावन एकादशी, इसमें कुछ खास एकादशियाँ हैं। कामिका एकादशी, मोहिनी एकादशी, तो एकादशियाँ बहुत हैं। इन चौबीस एकादशियों के अगर आप व्रत रखते हैं तो लाभ होता है, लेकिन इस एकादशी का व्रत लाभदायक खास है क्योंकि ठीक इसके तीन दिन या चार दिन बाद कार्तिक मास शुरू होता है। कार्तिक मास एक पावन महीना है जब आपके आप भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, तुलसी विवाह करते हैं। कार्तिक मास में लोगों की शादियां भी होती हैं और इसी कार्तिक मास में दीपदान का विशेष महत्व है। लेकिन कार्तिक की बात हम आपसे अपने अगले वीडियोस में करेंगे। हम आपको कार्तिक की डिटेल्स बताएंगे और बताएंगे कि कार्तिक में भगवान विष्णु की कैसे आप पर कृपा हो सकती है, आप कैसे कृपा को पा सकते हैं, कैसे तुलसी पूजा कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता, तमाम विधि आपको यहाँ पर बताई जाएगी। लेकिन आज एकादशी की बात करते हैं। एकादशी वाले दिन चावल खाना वर्जित है, लेकिन आज की एकादशी साल की एकादशियों में खास एकादशी इसलिए है क्योंकि आज के दिन अपने वजन के बराबर चावल दान करने से आपका शुक्र ग्रह अच्छा होता है। इस एकादशी वाले दिन व्रत रखने से, पूजा पाठ करने से आपके दिल की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इस एकादशी में एक खास बात और है, और वो खास बात यह है कि इस एकादशी में आप भगवान से जो भी मांगते हैं वो मन्नत पूरी होती है। लेकिन एकादशी का व्रत ऐसा नहीं होता कि आपने मेरे यूट्यूब चैनल को देखा और एकादशी का व्रत रख लिया। या तो आप इसे शुरू से रखते हैं, क्योंकि एक बार एकादशी का व्रत अगर आप आरंभ कर देंगे तो जब इसको संपूर्ण किया जाता है तो इसकी बहुत सारी विधि हैं। ब्राह्मणों को भोजन कराया जाता है, कपड़े दिए जाते हैं। इसीलिए एकादशी का व्रत शुरू करने से पहले किसी ज्ञानी व्यक्ति से पूरी तरह ज्ञान लें कि आपके सास आपको ये व्रत रखने देगी। अपने बड़ों से इस बात की इजाज़त लें, तब इस व्रत को रखें। इस व्रत में भगवान विष्णु की पूजा की की जाती है, एकादशी की कथा पढ़ी जाती है और जो है बिल्कुल माँ वैष्णो के व्रतों की तरह रखा जाता है। इसमें हम शाम को एक समय पर भोजन करते हैं, लेकिन केवल फलहार, यानी कि कुट्टू, सिंघाड़ा, साबुदाना, ये तो सब खा सकते हैं आप। लेकिन अगर आप सोचें कि आप खाएंगे कि खाना खा लेंगे एक टाइम पर, तो अनवर्जित है एकादशी पर। फल खा सकते हैं, फलों पर भी ये व्रत रख सकते हैं, दूध दही पे ये व्रत रख सकते हैं। इस फल से भगवान विष्णु खास प्रसन्न होते हैं, खासकर लक्ष्मी माँ। अगर धन की आपके पास कमी है, धन आपके पास नहीं इकट्ठा हो पा रहा है, पैसे की बेहद ज़्यादा दिक्कत है, तो ये व्रत आपको लाभ दे सकता है। उठें सुबह, नहाएं धोएं, कलश की स्थापना करें, भगवान विष्णु की मूर्ति मिट्टी, सोने, चांदी जिसकी है उसे लाल रंग का कपड़ा बिछाकर चौकी पर रखें, उसके सामने घी और तिली के तिल दोनों का दिया जलाएं, पीले पीले फूलों की माला अर्पण करें और फूल फल मिठाई अर्पण करें। हम चावल नहीं खा सकते, लेकिन जगन्नाथपुरी में और मथुरा वृंदावन में भगवान को खासकर चावलों का भोग लगाया जाता है। आप भगवान को लेमन राइस का भोग लगाएं आज के दिन, बेहद अच्छा होगा और उसे गरीबों में बांटना उत्तम रहेगा। पीले रंग के कपड़े एकादशी में पहनना बेहद शुभ रहता है। एकादशी की कथा करनी चाहिए। एकादशी पे भोजन करने से पहले किसी गरीब को भोजन कराना चाहिए।
ओम नमो भगवते वासुदेवा का जाप करना चाहिए, ओम श्री नमः बोलना चाहिए, जिससे माँ लक्ष्मी बेहद प्रसन्न होती है। मछलियों को खाना खिलाना चाहिए। और गवाला थे कृष्ण भगवान और कृष्ण जी विष्णु के ही रूप थे और विष्णु की ही हम एकादशी पे पूजा करते हैं। कहते आप अगर एकादशी वाले दिन गौशाला में जाकर गायों की सेवा करते हैं तो भगवान आपको दुगना फल देते हैं। एकादशी वाले दिन गीता का पाठ करना भी बेहद ज़्यादा शुभ होता है। एकादशी वाले दिन अपने घर में हलवा बनाकर गरीबों को खिलाना बांटना अच्छा होता है। पूरा परिवार मिलकर उस हलवे को खाए जिसमें इलायची का इस्तेमाल ज़रूरत से ज़रूर किया जाए तो बेहद शुभ होता है। तुलसी पर दिया जलाना बेहद अच्छा होता है। एकादशी का जो ये व्रत है ये संडे से ही शुरू हुआ था और इस बार भी ये संडे वाले दिन ही पड़ रहा है, लेकिन संडे वाले दिन तुलसी को ना छुएं। अगर आप अपने घर में एकादशी की पे सत्यनारायण भगवान की पूजा या कुछ कर रहे हैं तो तुलसी के पत्ते, तुलसी दल पहले से तोड़कर रखें, लेकिन संडे वाले दिन तुलसी के कुछ पौधे किसी धार्मिक स्थान पर पहुंचा के माली से कह के ज़रूर लगवा दें, क्योंकि आप और हम तुलसी को भले ही संडे को ना छुएं, छूना भी नहीं चाहिए, लेकिन माली का ये धर्म है, वो उसकी बेटी की तरह है, पेड़ पौधे बच्चे की तरह होते हैं, उनका पालन पोषण करना, उन्हें बढ़ाना, ये माली का काम है, तो माली ज़रूर छू सकता है। ये सब चीज़ें आपका जीवन बदल सकती हैं। अपने पति के एकादशी वाले दिन पाँव ज़रूर छुएं और मान सम्मान एक दूसरे को ज़रूर दें। मान सम्मान देने से प्यार आपका बढ़ा रहेगा। तो ये सब एकादशी के छोटे छोटे उपाय हैं जिन्हें करने से ज़िंदगी खूबसूरत हो सकती है। एकादशी वाले दिन एक बात का खासा ध्यान रखें कि अपनी सासू माँ के साथ अगर आपके रिश्ते बेहद ज़्यादा खराब चल रहे हो तो सासू माँ के साथ एक समय का भोजन करें, उनसे एकादशी वाले दिन माफ़ी मांगे, वो आपको जल्दी स्वतः ही माफ़ कर देंगी। और एकादशी वाले दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर झंडा भी ज़रूर लगाएं। तो ये तमाम तरह के एकादशी से जुड़े उपाय जो मैंने आपको बताया, उम्मीद करती हूँ आपको ये पसंद आए होंगे। दिल से अगर आप इन उपायों को करेंगे तो आपको लाभ होगा। अगर संतान की प्राप्ति अब तक आपको नहीं हुई है तो एकादशी वाले दिन आप मथुरा वृंदावन दर्शन कर कर भूखे जाएं, भूखे लौट कर वापस आएं। भगवान के प्रभु के दर्शन करके किसी भूखे को खिलाकर भोजन कीजिए। वर्ष भर में आपको संतान की प्राप्ति अवश्य होगी। जय माता दी।